महिलाओं को हमारे समाज में कई सारे अधिकार दिये गए हैं, जिनका समय समय पर महिलाओं द्वारा ही दुरुपयों किये जाने की खबरे सामने आती रहती हैं। इसी कड़ी में ताजा मामला हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला से रिपोर्ट किया गया है, जहां पर स्थित मंदिर में एक महिला वकील ने कुत्तों के साथ प्रवेश किया और जब उन्हें ऐसा करने से रोका गया तो उन्होंने मंदिर के पुजारी को ही थपड़ मा हालाकि विडियो चार महीने पुराना है और हिमाचल पुलिस के इन्हें जारी करने पर भी सवाल उठ रहे हैं। उधर महिला वकील ने इसी मामले में अब डीजीपी पर बदसलुकी के आरोप लगाए हैं। महिला का आरोप है कि डीजीपी उनके साथ बद्तमीजी से पेश और उनके पास इसके विडियो मौजूद हैं। महिला ने बार काउसल को शिकायत दी है और मामले में हस्तक्षेप की मांग की है। आप इस विडियो को अंत तक देख अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर हमें जरूर बताए। की मेंट करते वाए। याल-चा देख एमिर्ड़िव घर्ड़े से कमें जड़तिकरों। या तवाड़ दूद देख एल मत्तमीजी बताइ। कि यहां वाञा कुला रहते हैं अगरि फिर आंधर रहें घृख कि दूनों हुआ है दौनby जान कुछ के खोल रहे हो ताकि वो अंदर आए आपके यह खेमे हैं आप यही करते हो ना आप चेंज करते हो हुझ रहो कि हम खिखान है और दर्वाजाद थो अभी तो बाबाजी अंदर बैठे थे बिद था अपने अपने आप ऊछे नो आप जान मूझ है आप ध्यान में बैटे तो क्योगा है अवह डिया आपके बाबा में इसको ते को तुमें हाट कैसे लाट कि अजयन को तुम जिस वाट एप जग को तुमें, कि अनुरह को तुमें प्याट कि अजयर की अनल छुमें तुमें इसका जब तुमें खबाद कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो झाल झाल